आईपियल में शलब श्रिवास्थप, किंग्स इलेविन पंजाब की टीम में हैं अंडर 19 वर्लकप में भारत की तरफ से खेल चुके हैं साथ पंजाब की टीम ने 30 लाख रुपए का करार किया ना खुद बात कर सकते हैं ना अपने एजेंट के जर्ये मगर शलब के अंदर जादा से जादा पैसा कमाने की भूक ने उन्हें बेचैन कर दिया है वो आईपियल में फिक्सिंग तक के लिए तयार है अब बताईए पैसे आप बताईए आप बताईए और वाइजेंट आप बताओ पांच लाख बहुत कम यार पांच लग तो फूरे तुनमेंट में नहीं करेंगे हम आपसे फेवर की एक या दो मैंच में ही करेंगे तो अब बताईए पांच लाख ठीक है अपके लिए एक नोबॉल के यह जी? 10 लाग. 10 लाग एक नो बाल के? वो ऐसी फ्रेंचाइजी में जाने की बात करते हैं, जो उन्हें जादा से जादा पैसा ब्लैक में दे सके. देखे, जो साइन होगा मेरा वो तो 30 पे होगा. साइन जो होगा वो 30 पे हो. 30 लाग. जैसे यहां पे होगा. जैसे यहां पे होगा. यह हैं, बाकी हो जैसे मैनेज कर सकते हैं. 70 लाग ब्लैक पी. ठीक है. अंडरकवर रिपोर्टर की शलब से तीन बार, अलग अलग जगहों पर मुलाकात हुई. तीसरी मुलाकात इसी आई पील के दौरान हुई. सबसे पहले शलब से हमारी मुलाकात घाजियाबाद के एक मॉल में 30 मई 2011 को शाम पांच बजे हुई. रिपोर्टर ने शलब को बताया कि वो एक स्पोर्ट्स मैनेजमेंट कमपनी चलाते हैं और एक जानिवानी फ्रेंचाइजी से उनकी बात करा सकते हैं. शलब ने बीसी सियाए के नियमों की धज्जिया उनाते हुए. हमसे फ्रेंचाइजी वदलनें पर बात शुरू कर दी. शरुवात में ही कह दिया, ब्लैक मनी दिया जाता है. मैं भी लूँगा. पहली ही मुलाकात में शलब ने हमें फ्रेंचाइजी बदलनें की बात आगे बढ़ाने की इजाज़त देगी. मतलब आपकी चन्सेंट दे रहे हैं बात करें जाएं आपने की बीजहत देज़ने के भी करें हैं आपकी इंदेगी. आपने सुना आईपील के क्रिकेटर शलब शिवासतब कह रहे थे एक करोड पर बात कर सकते हैं ब्लैक मनी मिले तब ही चलेगा शलब से हमारी दूसरी मुलाकार आईपील का नया सीजन शुरू होने से हफता भर पहले यानि 27 मार्च 2012 को दिल्ली के होटल डिप्लोमाट में हुई हमने एक जानी मानी फ्रेंचाइजी में एक करोड का ओफर दिलाने का पायदा किया शलब का लालच साफ दिख रहा था सुनिए वो 70 लाख रुपए ब्लाक में लेने की बात कर रहे हैं इसको अच्छा बैका मिलना वाप में पताएंगे तो यह तो आपका केक्यार का ड़न हुग है आप केक्यार वाली पुछ रहे थे कि इसमें आपको ब्लैक का वो कितना चाहिए अमाउल्त और वाइट का मूल कितना चाहिए जो साइन होगा मेरा वो तो 30 पे होगा है इसको अच्छी तरह मालूम है कि BCCI की तए कैटेगरी के मुताबिक उन्हें 30 लाख रुपए से जादा नहीं मिल सकते इसलिए वो ब्लैक में 70 लाख रुपए मांग रहे हैं शलप का दावा है कि ब्लैक मनी की बहती गंगा में उसका एक साथी हाग धो चुका है शलप कहते हैं कि एक बड़े फिल्म स्टार के टीम में खेलने के बदले उनके साथी को 45 लाख रुपए ब्लैक में मिल रहे हैं क्या बिश्वा को कितना मिला है के खिया से जो लोगे बिश्वा ने बताया है 75 बताया है 75 लाख कॉन सी कटेगरी में आता हूं थी त врाग तो इसमें उनका एजसमेंट कैसे होता है बाकी का कि शुदिन के अब बढ़ाया तो आपको कैश देते हो आपको कैश देते हो पूरा कैश देते है या कुछ एड़िटीजमेंट वगरा सोर्स दिखाकर बाकी पैसा वहां से देते हैं या वो डिपेंड करता है पंचावी और यह एपना जैसे जिस अब उसका बाकी का जो भी आ अगर IPL पे फ्रेंचाइजी अपने खिलाडियों को ब्लाक मनी बाट रही है तो क्या BCCI इस से बेखबर है यह सवाल हमारे दिमाग में था जिसे हमने शलब से ही पूछ लिया और जबाब में शलब BCCI के एक बड़े अधिकारी का नाम ले रहा है अब मुझे बताओ दोनी को रहना को रिटें किया है श्री निवासन ने रिटें किया अब मुझे आप यह बताओ कि 2020 के लिए रहना दोनी और गौतम गंभी थर्ड नंबर पर याईगा अगर आपको भी सलेक्ट कर लोगा तो गौतम को थर्ड नंबर बिलोगी आप ठीक है अब जो उन्होंने जो इसमें वो दिया था कि साथ या आठ करोड बोला था दोनी रहना है वोगी इतने वरी टेंश को लिकिन आप मुझे ही बताओ ग्यारा करों का उसका हुआ है गौत गया था रात दिल्ली के होटेल डिप्लोमाट में शलब के साथ हमारी मुनाकाद चल रही थी प्लोमाट में शलब हमारे सामने बैठे थे शलब ने बताया कि 30 लाग की कैटेगरी वाले IPL खेलने वाले एक बड़े खिलाडी को 50 लाग की कार तोफे में मिली सीधे सीधे जीधे मिली खिला तो इस दी है? साहरह नार ग्री मेरा सेयधे थे बलता है मिली की ठयगा सुमआ था मैं और नुकर सेरे हैं T वाले आर iki कार दी ममीर खिलुनकर प्लैर नहीं है शे में स्पेलb लाग कार चार शार्मगा है C बेंग्लू wal रगने शिधात मालिया रइडू से रभाती मैश से राजी के सार्भाइडर करें जो नो ने क्या को रिया रहा है तो रिख कुर रभाइड़ा किसमें वालियाता रिख रभावाय राती राज़ राजू किसने है पंजाब की टीम के शलब शिवास्तव ने तीन बड़े खुलासे किये शलब का खुलासा नमबर एक आईपियल में ब्लाक बनी देकर खिलाडियों को खरीदा जाता है दूसरा खुलासा शलब ने बताया मनविंदर विसला को 75 लाख रुपए ब्लाक में मिले तीसरा खुलासा शलब ने आईपियल खेल रहे मनीश पांडे का नाम लिया जमशेद खान और सुशान पाचक की रिपोर्ट तो इन्डिया टीवी के इस बड़े खुलासे इस स्टिंग ऑपरेशन के बाद अब पूरे देश में इसी ख़बर पर चर्चा शुरू हो चुकिया आपको बता देंगे बिसी सी आई के मुख्या इंश निवासन ने बयान दिया है कि आईपियल में किसी किसम का बरश्टा चार बरदाश नहीं किया जाएगा कि आईपियल में किसी किसम की फिक्सिंग बरदाश्ट नहीं की जाएगी यश्पाल चर्बा हमारे साथ हैं यश्जिक कहे तो रहे बिसी सी आई कुछ होगा जितना मैं प्रेजिडेंट को जानता हूँ मिस्टर सिरीर वासन को अगर उन्होंने कहा है तो जरूर होगा देखे मुझे हैरानी होती है जिस खिलारी का आपने नाम लिया है जो किंग्स इलेवन से खेलते हैं अगर आपको याद हो तो यह आई सी एल में खेले थे बैन हो गए थे और बी सी सी आई की यह दरिया दिली थी कि उन्होंने कहा था कि देखिए गलती सबसे होती है हम इनको आई पिल में खिलाएंगे इनका भविश्य देखते हुए यह युवा किलारी है उसका भी लिहाज कर लेना चाहिए था देखिए पैसा ठीका कमाना चाहिए लेकि अगर सही रास्ता से कमाए तो ज्यादा आचा है ये ब्रश्टा चार का तो ये कर्रप्शन का रास्ता तो फ्रेंचाइस का जिक्र इंडिया टीवी के स्ट्रिंग आपरेशन में हमका क्या किया जाए योगराज जी अपनी बात कह रहे थे योगराज जी कम्प्लीट करन अपनी बात विस्तार में सुनना पड़ेगा यश्पाल जी ने कानून की बात की मैं पहले कानून की बात करना चाहता हूँ यश्जी हिंदोस्तान में जो इंप्लिमेंटेशन है कानून की वह इतना खुला कानून है कि आप कुछ भी कर लो आप बचके निकल जाते हो दूसरी बात सर कर रहे थे इंकम टेक्स की जो कमिशनर हैंज वो कह रहे थे मैं ये कहना चाहता हूँ कि ऐसा बच्चा क्यूं करता है ये क्रिकेटर्स जो आज कर रहे हैं इसकी बुनियाद कब रखी गई है आज से बहुत साल पहले जब बड़े-बड़े सीनियर क्रिकेटर्स फसे थे अगर एक परिवार में पिता और माता और भैन भाई जो करते हैं उनका असर बच्चों पर पढ़ता है आज जो बच्चे कर रहे हैं ये हम लोग का दिया हुआ है और हमारा सिस्टम इतना नंगा है इतना वहयाद हो चुका है कि हम उसको ठीक करना नहीं चाहते क्योंकि हमा में सब नंगे है आप करना तो आप ही लोगों को पढ़ेगा आप क्रिकेट की दुनिया के दिगज हैं सीनियर हैं या जो बच्चे जो जिनको आप बच्चे कह रहे हैं लड़के ये कल आपकी नैशनल टीम में खेलेंगे आप उनको देखने टिकेट लेके स्टेडियम में जाएंगे तो करना तो आप ही लोगों को पढ़ेगा एक ब्रेक के बाद लॉटर आपके पास तो इंडिया टीवी पर जारी है ये सबसे बड़ा खुलासा ऑपरेशन आई पी एल हम सीरे चलते हैं जोगिंदर सिंग जी के पास सीबिया के पूर्ट जिदेशक आप पर उंगली उठ रही है जोगिंदर सिंग जी की 2000 साल 2000 में अगर इस पर आपने कारवाई करके दोश्यों को सजा दिला दी होती तो आज लोगों को सबक मिलता साब मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि हिंदुस्तान के कनून के मदाबिक कोई भी प्राइविट आजमी करॉप्शन के लिए गिल्टी नहीं है करप्शन सिर्फ गॉवर्मिन्ट सर्वंट कर सकता है ये कानून बनाना सरकार का काम है सरकार के पास रिपोर्ट थी उस समय के मंतरी थे डिंटसा साब थे उनने देखी उनने कोशिश पर इनकी अपनी मजबूरी होती है कर नहीं करना चाहते जैसे मीकिन साब करना चाहते थे और दूसरी बात है करनून की बजरूर्ट नहीं मैं कहता हूँ ये एक प्राइवट अर्गनजिशन है इनको कौन सा भी जो इनको उरिजिनल अप्रिशन्टी देना जब इनको शक पड़ गया एक मीटिंग करके बुलिए सारे सिंदगी बार बैंड हैं सबको बता दीजिए को रखें नहीं इनको दुबारा जो है ये कौन सा हर चीज के लिए करनून करेंगे देखिए इस स्टेश में तीन क्रोड बतीज लाग केस कोर्ट में पंड़ेंग हुए है अगर आपने करनून बना दिया तो सेंग्डो केस ऐसे ओर जाएंगे सबसे पुणा केस सेवंटीन फिटी सेवन का कैनकटा इकोर्ट में पंड़ेंगे अगर अगर यही तर्फ माने जोगिंदर सिंग जी तो फिर तो कोई भी गुनाह में किसी भी क्राइम में कोर्ट में हमको जाना नीची है खैर आपकी बात पर मैं जाओंगा योगराजी रियाक्ट करें वो हस रहे थे इस बात पर भी कि क्या आक्शन हुआ कानून क्यों नहीं बनते अगले खिलाडी ने जो कहा वो सच में चौकाने वाली बात है इंडर कवर रिपोर्टर के सामने एक खिलाडी ने दावा किया कि ब्लाक मनी की इस खेल की जानकारी बी-सी-सी-ाइक को भी है और इतना ही नहीं एक खिलाडी ने बेशर्मी से ये भी बताया कि वो खुद एक करोड बीस लाख रुपे ब्लाक में ले चुका है इस खिलाडी का चेहरा इस ब्रेक के बाद बेनकार और जारी है इंडिया टीवी पर उपरेशन आई पिल और इस पक्त हमारे साथ वरिश पत्रकार पुषपे इंदर सिंग भी जुड़ चुके हैं आपका बहुत बहुत स्वागत है अपरेशन आई पिल में लगातार आठ मैच हार चुकी है इस खिलाडी ने आई पिल में ब्लैक मनी के इस्तेमाल के बारे में बहुत बड़े बड़े खुलासे किये और यहां तक दावा किया कि वो खुद एक करोड बीस लाग रुपए ब्लैक में ले चुका है Operation IPL में अब देखे एक और बड़ा खुलासा दो अंडरकवर रिपोर्टर मोनीश से छिपे कैमरों के साथ मिले अपने उपर हो रहे स्टिंग ओपरेशन से अंजान मोनीश मिश्रा ने IPL में ब्लाक मनी का हांडा फोर्ट किया मोनीश मिश्रा ने कहा फ्रेंचाइजी खिलाडियों को करोणों रुपए ब्लाक में दे रहे हैं तारीख 7 अगस्त 2011 वक्त दोपहर 12 बच कर 35 मिनट पहली बुलाकात में ही पैसों की बार शुरू हुई और बार शुरू होते ही हुआ बड़ा खुलासा मोनीश मिश्रा तीस लाख के स्लैब में आते हैं लेकिन सुनिये खोद अपने मूँ से मोनीश मिश्रा तेड़ करोड मिलने की बात कर रहे हैं सुना अपने डेड़ करोड का कॉंट्राक्ट आधिकारिक तौर पर मोनीश मिश्रा को पुने वार्यर से सिर्फ तीस लाख रुपए मिलते हैं और मोनीश की बात पर यकीन करें तो पूरे एक करोड बीस लाख रुपए ब्लैक में मिल रहे हैं लेकिन ब्लैक मनी और अपने फाइदे के लिए फ्रेंचाइजी बदलने के इस खेल में खिलाड़ी खूब डरते भी हैं होटल के रिस्टरॉंट में बात करते करते मोनीश ने इसका सिक्र किया लेकिन बात में मोनीश ने खुद ही बता भी दिया कि फ्रेंचाइजी को धोखा देने और ब्लैक मेल करने का खेल वो कैसे खेलेंगे अब सुनिए मोनीश मिश्णा का सबसे बड़ा खुलासा IPL क्रिकेट में ब्लैक मनी के बेशर्म इस्तेमाल का कबून ना मार मोनीश अपने मूँ से खुद कह रहा है कि सिर्फ 30 लाग वाइट में दे दो बाकी पैसा मैं ब्लैक में डकार जाओंगा कि साइन तेमाल में इस दुरत कर दा एक दोड़ा कर दो जाना है अचाइ कि साइन ब्लैक माय कोगा उप दोस दील का आपको अंड़ दो जब भी काथि 145 ऐसा पेरा हुए है एक करोर कतालिस आख तो असमें से कितना 30 लाग आपको एक करोर बिसके हो गया 15 लाग भी हो चुका अचा एक करोर जब साइनो एक्रेमेंट तब आपको को तर पे कॉंझ जिए अचा ब्लाक वला जब गजदा मैं रेति झाहीं तो सारा प्रेशच एंग सुझा है लो तो स्थ्मी में लिया तो एक करोरे 85 मिसे आप ने सिर्फ एक इन से प्रेमन कर डिया कोई अंडरकवर रेपोर्टर खुद को एक टीम का एजन्ट बता कर बात कर रहे थे दोबारा तस्दीक के लिए हमने एक बार फिर टीम बदलने और ब्लैक मनी की बात की बहनीश हर बात पर हां कहते चले गए अब मालीजे हम आपकी मुझे इंडियन की दो करोड़ी आज की डेट में बात करके चलता है दो करोड़ी आपको मिल गाए अब मुहनीश का सबसे बड़ा खुलासा क्या IPL में ब्लैक मनी के लेंदेन के बारे में BCCI सब कुछ जानती है मुझे एक सबसंदे में के इंडियोथ को लेगए के समय रख है तो करेंगी लेख है डिफ यज्ट अन वियरगए को लओस में आटैक्श पढ़ीये सबसी लेख élite मैंने सबस्तुख के सेंड़ है आपने मोहनीश मिश्रा की बातें सुनी एक एक बात हिला कर रख देने वाली थी मोहनीश ने पहला खुलासा किया तीसलाग रुपए के स्लेब वाले खिलाडी को दिये गए तेर्ट करोड रुपए पैसा ब्लैक में दिया गया महनीश का दूसरा खुलासा BCCI भी जानती है खिलाडियों को ब्लैक में पैसा मिलता है तीसरा खुलासा अभी से महनीश मिश्रा 2013 के IPL की खरीद और बिकरी में जुटे हैं उन्हें 2 करोड रुपे चाहिए 30 लाख वाइट में और 1 करोड 70 लाख रुपे ब्लैक में चौथा खुलासा महनीश ने अपनी ही टीम के मनीश पांडे का नाम लिया बोले उसे तो 90 लाख की मरसडीज मिली है जमशेद खान और सुशान पाठक की रिपोर्ट तो एक और खिलाडी का परदाफाश आपको बताते हैं कि पुरे वारियोज इंडिया की फ्रेंचाइजी सहरा इंडिया ने इंडिया टीवी से फोन करके सफाई दी और कहा कि सहरा ने मुहरीच मिश्रा को कोई ब्लैक मनी नहीं दिया था अब चलेंगे अपने मेमारों के पास हमारे साथ चुड़ें पुश्पेंदर सिंग वरिश पतरकार है अभी तो ये ताजूब हो रहा है कि ये क्रिकेट की बात हो रही है या बिजनस है ये जी अगर देखिए इसको बिजनस के लेवल पे देखे तो मुझे अच्छे से आद पड़ता है कि जब पहला सीजन शुरू हुआ था पहले के बाद इस तरह की जो ब्लैक में पैसा देने का एक चलंज शुरू हुआ ये दूसरे सीजन से शुरू हुआ मुझे अच्छे से आद है कि मैं उसमें BCCI के आफिस के बाहर खड़ा हुआ था और जब हमारे कानों में ये बात आ रहे थी कि कैई खिलडियों को शायद इस तरह से पैसे दिये जा रहे हैं और क्योंकि पहले सीजन में जोश में थी टीम है जितने भी ओनर से उनके पास अ मुझे बातों ही बातों में एक BCCI से अधिकारी ने यहां तक साफ साफ बातों ही बातों में क्लियर कर दिया था कि ये लिमिटेशन तो ओपन है ना आप अंडर दी टेविल जितना चाहां उतना दीचे उस समय रास्ते भी बताए गया थे कि आप किसी को बंगलो दे सकते है किसी को कार दे सकते हैं किसी को फलेट दिलवा सकते हैं किसी को ऐसे हॉलिडे पैकेस करवा सकते हैं जैसे अगर साफ इंडिया में कही है किसी को हिल स्टेशन पर बंगलो चाहिए तो बंगलो दिलवा सकते हैं यानि कि अगर आपकी लिमिट बीस लाग की है तो बीस लाग की आज बी सी साय कहती है अगर कुछ घलत हो रहा है तो हम रोकेंगे क्या बी सी सी आय को मालूम है कि ये जल्तिया हो रही है क्या ये गरक धंदाँ चल रहा है बी सी सी आय की नाक के नीचे और उसकी अजाजत से ये आगे बात उठेगी लेकिन उसे पहले एक बेटेek बड़ा खुलासा जारी एडिया टीवी पर आपरेशन आई पी एल क्रिकेट है या बिजनस है ब्रेक से पहले आपने पुडे वारियर्स की खिलाडी बोनीश मिश्रा का कबूल नामा सुना एक करोल बीस लाग रुपए मुझे कैश में मुझे ब्लैक में मिलता है मैं जाओंगा सिदर बेरी साब के पास बेरी साब क्या है बुंके रहे कि बिनिश साब कुछ ना मालूम हो नहीं यह अगर हमें मालूम है तो बीस इसा की कोई नहीं मालूम इतना पैसा आपने बेजना देजना शुरू कर दिया मुझे नहीं पता कि ये लड़के कितने पड़े लिखे हैं मगर जिसने इनको इतना अक्कल है कि इतनी 30 लाख दीजिए और 70 लाख बाद में देंगे हमारे बाद 10 लाख आज़े तो हम गबरार जाते करें किया पैसे को इनको तो सब पता है इसका मनद पूरी ट्रेनिंग है और यह एक इसमें बीसी से इसने जिम्हेदार है छोटी यह मुल्क में आप जहाँ पर 20 लपे पर कतल होता है आप पर आपने पैसा सब बाढ़ना शुरू कर दिया पहले तो यह ब्रैक मनी नी है यह मनी लॉंडरिंग है अगर किसी भी बॉलीवड में आप ब्रैक मनी लॉंडरिंग है ब्लैक मनी का मुद्दा जो चल रहा है मैं आप लोगों से सवाल पूछना चाहता हूँ कौन सा ऐसी चीज है हिंदोस्तान में जहां पर ब्लैक मनी नहीं चलता क्या आप सबने प्रापटीज कभी नहीं खरी दी किसी ने घर नहीं खरीदा फार्माउस नहीं खरीदा गाड़ी नहीं खरीदी क्या उसमें ब्लैक मनी नहीं चलता है 60 40 70 30 और यहां भी ब्लैक मनी चलता कांसा ऐसा डिपार्टमेंट है यहां पर प्लैक मनी नहीं चलता है योगराजी लेकर पेरेंट बाड़ी रास्ता नहीं है यह आदमी को पर डिपेंड करता है इसी को बात नहीं है जवाब पीदिए ना आप मैं आप सबसे पूछता हूँ मैं जूआप दे रहा हुँ ना ने कहाँ यहां पर मनेंट रहया है मैं जिन्दफी में एक पैसा नहीं में रहता हूं एक पैसा नहीं दियाि 22 लाग मंगा, 22 लाग चेक्ट में किया उनको जो है जो आदमी के उपर डिबेंड करता है, जो करना से हैं कर ले, इसमें क्या बात है येश जी, मैं आपके पास आ रहा हूँ, आपके बात सुनने के लिए एक और ब्रेक्ट के ले रहा है येश पाल शर्मा कुछ कहना चाते है, उनकी बात हम सुनेंगे, क्या बीसी सी आई जिम्मेदार है, आज जो भी गंदेगी हम देख रहे हैं क्रिकट में, आई पील में, क्या उसके लिए बीसी सी आई जिम्मेदार है या सिरफ किलाडी, एक ब्रेक के बात इंडिया टीवी पर बड़ा खुलासा ऑपरेशन आई पील जारी है, क्रिकट का काला चैरा आपको नज़र आ रहा है इस वक्त, हम सीदे यश पाल शर्मा के पास चलेंगे, ये जी अब ये सवाल है आपसे, अब ये प्लेयर और फ्रेंचाइजी का निकसस कैसे देखें सौरब अभी आपने एक बात कही थी, जो बीच में आप ब्रेक पर चले गए, मैं बेदी साब की बात को आगे बढ़ाऊँगा, कि यहां की बात करें, अभी आपने कहा कि सहरा के एक अधिकारी ने फोन किया और सफाई दिया, कि हमने कोई पैसा नहीं दिया, मज़ लगता है कि एक्शन ले तो फिर बात बने, क्या एक्शन हो, सफाई देने से कोई मसला हल नहीं होगा, लग रहे हैं जी लगता है, और सौरब यहां पर दूसरी सबसे खास बाती है कि यहां देने वाला बेशक डिनायल दे रहा हो, लेकिन लेने वाला साफ साफ केमरे पर कह है कि मुझे मिला है, बिना के कभी धुआ नहीं उठता है, मुझे अच्छे से आदा है कि जब अगर सेकंड सीजन से यह सारी चीज़ें शुरू ही थी, क्योंकि सेकंड सीजन के बाद से भी आप देखेंगे हर चीज का कैप बढ़ता चला गया था, लगतार पैसा, जो पैस के दौरान जो सामने आई होंगी, जो शायद आपको रिकॉर्डिंग में ना पता चल पा रही हों, वो दोनों रिपोर्टर हमारे जिनों ने स्रिंग ऑपरेशन किया हमारे साथ हैं, उनसे हम बात करेंगे प्रेशन आई पियल में अब तक तीन खिलाडी बेनकाब हो चुके हैं, अब चौथे खिलाडी का चेहरा भी सामने आएगा प्रेटियस इंडा के किंग्स 11 पंजाब के इस खिलाडी ने आई पियल के खास मैच का जिक्र किया, जो फिक्स था, कौन सा था वो मैच और कैसे बेनकाब हुआ ये खिलाडी, इस प्रेक के बाद